नामस्कार दोस्तों, बोल्ड स्काई में आपका स्वागत है संस्क्रीन के बारे में तो सभी लोगों से जरूर सुना होगा संस्क्रीन को हमेशा स्किन केर से जोड़ कर देखा जाता है लेकिन आपको बता दे कि संस्क्रीन त्वचा के साथ ही बालों के लिए भी बहुत जरूरी होता है जिस तरह धूप और धूल मिट्टी से त्वचा को प्रोटेक्ट किया जाता है ऐसे ही बालों को भी धूप और धूल मिट्टी से प्रोटेक्ट करना चाहिए क्योंकि स्किन की तरह बालों को भी धूल प्रदूशन और धूप से नुकसान पहुंच सकता है अगर आप भी अभी तक सिर्फ तवचा पर ही संस्क्रीन लगाते हैं तो बालों पर भी लगाना शुरू कर दे इससे बालों को डैमेज होने से बचाय जा सकता है संस्क्रीन लगाने से बाल सं डैमेज से बचते हैं साथ ही बालों में नमी भी बनी रहती है अगर आप बालों पर रोजाना संस्क्रीन लगाकर बाहर निकलेंगे तो आपके बाल हमेशा हेल्दी बने रहेंगे आई जानते हैं कि बालों पर संस्क्रीन लगाने से क्या फाइदे होते हैं सूरज की किर्णों से बचाब अगर आप बालों पर संस्क्रीन लगा कर बाहर निकलेंगे तो इससे बाल सूरज की हानिकारा किर्णों से बच सकते हैं संस्क्रीन बालों को धूप सूरज की हानिकारा किर्णों से बचाता है साथ ही बालों को डामेज होने से भी बचाता है अगर आप रोज सुभे बालों पर संस्क्रीन लगाएंगे तो इससे बाल हमेशा हेल्दी रहेंगे बालों की चमक और निखार बदकरार रहेगा धूप धूल मिट्टी और पल्यूशन की वज़े से ना सिर्फ तवचा डामेज हो दी बलकि इससे बालों को भी नुकसान पहुंच सकता है धूप की वज़े से बालों की चमक और निखार कम हो सकता है अगर आप बालों पर नियमित रूप से संस्क्रीन लगाएंगे तो इससे बालों की चमक बरकरार रहेगी स्कैल्प को हेल्दी रखे हैर संस्क्रीन बालों के साथ ही स्कैल्प में भी काफी फायदे करता है थूप की वज़े से स्कैल्प से जुड़ी कई परिशान्या होने लगती है ऐसे मैं कर आप बालों पर संस्क्रीन लगाएंगे तो इससे स्कैल्प को हेल्दी बना रहेगा अब सवाल यह उठता है कि बालों पर संस्क्रीन कैसे लगाएं बालों पर sunskreen लगाने के लिए सबसे पहले hair wash कर ले, जब बालों को अचे तरह से सूखने दे, इसके बाद sunskreen को बालों के जड़ से लेकर सिरे तक लगाएं। आप चाहे तो स्प्रे वाला संस्क्रीन लगा सकते ही इससे बालों और स्कैल्ब तक संस्क्रीन पहुँच जाता है फिर बालों को कॉम करें इससे आपके बाल सॉफ्ट हो जाएंगे और आप धूब में जाने के लिए तयार हो जाएंगे तो दोस्ते वारे आज के इस वीडियो में इतना ही उमीद करती हूँ आपको हमारा ये वीडियो पसंद जरूर आया होगा हम एक कामेंट में जरूर बताएं कि आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा वीडियो को लाइकें चानल को सब्सक्राइब करना ना भूलें